चंडीगर से लगते डेराबसी के लालुडू की कुलदीब कौर के सुसाइड मामले में पांच दिन बीत जान के बाद भी आरोपियों के गिरफतारी ना होने के बाद अब स्यासी दल भी परीजनों के साथ खड़ा होना शिडू हो गए हैं इसी कड़ी में आज कुलदीब कौर के मिर्तक परिवार को मिलने के लिए पंजाब के पूर्व उपमुखे मंतरी सुखवीर सिंग बादल पहुंचे इज़ोरान सुखवीर सिंग बादल ने कहा कि अगर पंजाब सरकार और पंजाब पुलिस चाहती तो अरोपियों को गिरफतार किया जा सकता था लेकिन गिरफतार नहीं किया गया उन्होंने कहा कि हमारी पारटी शिरोमानी काली दल परिवार के साथ खड़ी है आगर परिवार को किसी भी चीज की जरूरत होगी तो हम उनके साथ खड़ी हैं सुख्मीर बादल ने पंजाब के मुख्यमंत्री पर निशाना साथते हुए कहा कि पंजाब के मुख्यमंत्री को किसी भी चीज की कोई परवा नहीं फिर नहीं तो इस स्पीने ठीजाने ठीजाने नहीं कें जुख्यू सब्सक्राइब करते हैं एक इस्पी शाबम केस्ज मैं हों करता है वहीं मृत्का का शब अभी भी मौचरी में ही है पर युनु का साफ कहना है कि जब तक उन्हें इंसाफ नहीं मिलता तब तक वे मृत्का का संसकार नहीं करेंगे बतादी कि यूवती की आतमत्या के इस मामले में मृत्का ने सुसाइड नोट में अपने ही विभाग के सीनियर पर आरोप लगाय थे लेकिन सुसाइड नोट में नाम होने के बावजूद रेलवे पुलिस अभी तक आरोपियों को नहीं पकड़ पाई है बैराल मामले में पुलिस जहां जल्द ही आरोपी को गिरफतार करने का दावा कर रही है ऐसे में देखना होगा कि पुलिस कब तक आरोपी तक पहुंचती है पंजब के सी टीवी के लिए डेरावसी से एक कुलदीप कुमार की रिपोर्ट